अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, प्रोफेसर AAMIR AFZAL pros के नेक्स्ट लेसन के साथ आपके सामने। प्रोज़ में हम लोग डिस्कस कर रहे हैं gullivers travels, और gullivers travels में हम पहुँचे हैं सेकंड वॉयज पे। सेकंड वॉयज का सेकंड और last part that consists of chapter number five to eight. Second voyage हमारा है voyage to brobdingnag, जिसके हम ये आज चार चैप्टर जो है वो डिस्कस करेंगे। इससे पहले हम ये देख चुके हैं पिछले पार्ट में कि जब Gulliver सेकंड वॉयज पे आता है तो वो एक ऐसी स्ट्रेंज लैंड पे पहुंचता है जहाँ के लोग जो हैं वो ज़्यादा लार्ज साइज्ड हैं, जाइंट साइज्ड हैं, सिक्सटी फीट के हैं, और उन लोगों का वहाँ हर चीज़ ही, उनके एनिमल्स, उनके उनकी buildings, everything is of giant size और ह्यूज साइज़ के हैं। और वो वहाँ किंग और क्वीन के साथ भी रहता है और फार्मर्स फैमिली के साथ भी रहता है। क्वीन उसे ख़रीद लेती है और क्वीन के साथ फिर वो रहना शुरू हो जाता है। वो उसके साथ बहुत सारे मिस हैपनिंग्स भी होते हैं। मसलन ये स्टार्ट में सारे मिस हैपनिंग्स उसके साथ हैं। बड़े फ़नी से कॉमिक इवेंट्स भी होते हैं। एक बड़ा लार्ज एप्पल्स ऊपर से गिरते हैं जब हेल स्टोन आता है या ओले गिरते हैं उसके ऊपर, और साइज़ जो एप्पल्स हैं वो भी बड़े साइज़ के हैं, तो जब तेज़ हवा चलती है तो एप्पल्स गिरते हैं इसके ऊपर और वो ज़ख्मी भी हो जाता है। तो एक ये वाक़या हुआ। और बहुत सारी हैं कि एक काइट कहीं से आती है, काइट में वो फंस जाता है, काइट भी उसी साइज़ की है। डॉग एक अपने मालिक से छुड़ा के रस्सी, तो वो एक इसको अजीबो गरीब मखलूक समझ लेता है तो वो उसको पकड़ लेता है, बमुश्किल ये बचा लिया जाता है। इसका जो डॉग का मालिक होता है वो उसको बचा लेता है। एक बार ये गलती से तेज़ चलते हुए एक शेल ऑफ अ स्नेल उसके साथ टकरा जाता है तो अपनी जो है पिंडली है वो ज़ख्मी कर लेता है। कुछ मेड्स ऑफ ऑनर होती हैं जो क्वीन के पास होती हैं, तो वो अपनी बॉडी को नेकेड करके अनड्रेस होके तो उसको अपनी बॉडी पे बिठा लेती हैं। Instead of feeling any curiosity और instead of feeling any thrill, वो rather he feel, he feels much irritated due to the ill smell which comes out of their body. तो वो उनकी बड़ा इरिटेट होता है, ये उनसे बहुत ज़्यादा इरिटेट हुआ और इस तरह का उसका एक्सपीरियंस जो है वो कोई अच्छा नहीं रहा। फिर इसको एक मंकी उठा के ले गया, उसको एक ऊंची जगह पे बिठाया, उसके साथ खेलने लग गया, उसको वहाँ से बचाया गया। मंकी शायद ये समझ रहा था कि क्योंकि ये देखने में उसी की तरह का लग रहा है, तो शायद उसने कहा कि हमारी ही नस्ल में से कोई एक है, तो मंकी उसके साथ खेल रहा था और बमुश्किल उसको बचाया गया वहाँ से। फिर इसने अपनी स्किल दिखाई कि ये कैसे कश्ती चला सकता है। कश्ती चलाना लोगों ने देखा इसका। किंग ने इससे क्वेश्चन पूछा कि अगर आ, ये जो किंग तुम्हें मंकी उठा के ले गया, अगर तुम्हारे मुल्क में क्या कभी इस तरह की सिचुएशन हुई? तो Gulliver से बताता है कि हमारे यहाँ मंकीज़ जो हैं वो छोटे साइज़ के होते हैं, और दूसरी बात यह कि मंकीज़ हमारे मालिक नहीं होते या हमारे साइज़ के नहीं होते, हम उनको बिल्कुल किसी पेट्स की तरह या वो आम जंगलों में होते हैं और हम उनको बहुत अच्छी तरह ट्रीट नहीं करते। ये एक ऐसा आंसर था जिससे किंग वो इतना खुश नहीं हुआ उसकी बात से। उसने ये शा, शायद समझा कि हमारे एनिमल्स की तौहीन कर रहा है।
इसी तरह एक बार वो काउ डंग जो गाय का गोबर था, वो अब गाय भी उसी साइज़ की होगी, उसका गोबर का जो ढेर है वो भी उसी साइज़ का होगा, वो बेचारा उसमें धंस गया, वहाँ से वो मुश्किल निकाला गया। इसने फिर और बड़ी इसने अजीब गरीब हरकतें की ख़ुद भी। इसने कोशिश की कि मैं किंग और क्वीन को खुश करूं, तो क्वीन के लिए एक बार इसने उसका नाम कंदा करके तो एक एक बार उसने उसके लिए एक बैग बनाया बड़ा सारा। फिर उसने एक बार उसके कंघी के बालों से इकट्ठे करके तो उसके लिए एक छोटी सी चेयर बनाई। तो ये उनको खुश करने के लिए कुछ इस तरह की काम करने लगा, अपनी स्किल दिखाने लगा, अपनी प्रोडक्टिव स्किल इसने दिखाई उसको किंग को और क्वीन को खुश करने के लिए। जो ज़्यादा इसमें पिंचिंग आप कह लेना जो चैप्टर है, ये जो एपिसोड इसमें है वो ये है कि जो हमारे इनफैक्ट जब हम इसको एज एलिगरी डिस्कस करेंगे या एज अ सेटायर डिस्कस करेंगे तो उसमें सबसे बड़ा जो एलिमेंट सामने आया वो ये था कि Gulliver ने जब अपने मुल्क के बारे में बताया कि मेरा मुल्क उसमें किंग है, उसमें क्वीन है, उसमें पार्लियामेंट है, पार्लियामेंट में लोग कैसे इलेक्ट होते हैं, लोग कैसे रहते हैं, हमारा जस्टिस सिस्टम कैसा है, हमारे यहाँ इंसाफ कैसे होता है, हमारे यहाँ मेडल्स लोगों को कैसे मिलते हैं, और हमारे यहाँ जंगें भी होती हैं, हमारे यहाँ लोग बारूद बनाते हैं, उससे असलहा बनाते हैं, हमारे यहाँ जंगों में लोग मारे भी जाते हैं। तो किंग ने बड़े ही पिंचिंग, बड़े ही बिटर उन सेट एक आप कह लें कि बुरा भला कहा और बड़े पिंचिंग रिमार्क्स दिए Gulliver के जो मुल्क है और उसके बारे में और उसकी वर्किंग के बारे में। इसने उसको ये भी बताया Gulliver ने किंग को कि मैं आपको बारूद बनाने का फार्मूला बता सकता हूँ, लेकिन बादशाह के लिए ये बात अनइमेजिनेबल थी कि मैं बारूद क्यों बनाऊँ, लोगों को मारना कोई, लोगों को हलाक करना कोई इतना अच्छा काम है। इसके तमाम तर कन्विंस करने के बावजूद किंग जो है वो कन्विंस नहीं हुआ, उसने गन पाउडर बनाने का कोई फार्मूला एक्सेप्ट नहीं किया। आ, इसने ये भी बताया कि हमारे यहाँ गवर्नमेंट करने के, गवर्नमेंट को चलाने के लिए कोई ऐसी बुक्स की ज़रूरत नहीं है, हम अपनी विजडम के ज़रिए ही चलाते हैं और हमारे यहाँ कॉन्स्पिरेसीज़ भी होती हैं और हम उन कॉन्स्पिरेसीज़ के लिए गवर्नमेंट टॉपल भी करते हैं और नई गवर्नमेंट्स बनाते भी हैं। कुछ और जो फीचर्स इसने बताए जो अपनी ऑब्जर्वेशन की बुनियाद पे Gulliver ने, कि इनके यहाँ को बहुत ज़्यादा सेट स्टैंडर्ड, जैसे हमने लिलीपुशंस में देखा कि तालीम का एक अच्छा सिस्टम वो इनके यहाँ नहीं है। इनका चंद चीज़ें हैं जो पढ़ाई जाती हैं या सिखाई जाती हैं, मोरालिटी है, हिस्ट्री है, पोइट्री, मैथमेटिक्स, ये चंद चीज़ें हैं जो इनके यहाँ पढ़ाई जाती हैं, इनके एजुकेशनल सिस्टम का हिस्सा हैं। बहुत बड़ी कोई लाइब्रेरी नहीं है, ना कोई आपको चंद हज़ार, एक दो हज़ार बुक्स नज़र आएंगी आपको कोई बहुत बड़ी। अच्छा, एक और कमाल चीज़ ये अजीब व गरीब कि किंग की कोई आर्मी नहीं है, एक वन हंड्रेड प्लस कुछ लोग उसने रखे हुए हैं और उसके यहाँ जो जितने भी ट्रेड्समैन हैं, जो उसके इर्द गिर्द लोग हैं जो काम करने वाले हैं, वही उसकी आर्मी है, वो उसी की बुनियाद पर वो अपना डिफेंड करता है। या शायद उसको यहाँ पर ऐसी कोई सिचुएशन नहीं है कि जिसमें उसको आर्मी की ज़रूरत पड़े, सो फ़ौज नहीं है। अच्छा, ये चंद एक उसके लिए बड़ी हैरान कुन चीज़ें थी। लेकिन ये वाला जो आपको मैंने बताया एपिसोड, इसमें किंग ने जो Gulliver की कंट्री के ऊपर जो सेट जो पिंचिंग रिमार्क्स दिए वो उसके लिए बड़े इरिटेटिंग थे।
इसी टाइम पे जब ये सब कुछ उसने देख लिया और काफ़ी अरसा उसको रहते हुए वहाँ पे हो गया, तो Gulliver ने कोशिश की, उसने ख्वाहिश का इजहार किया कि मैं यहाँ से जाना चाहता हूँ। और उसी दौर में फिर इसको साथ एक वाक़या भी पेश आया कि इसको एक ईगल जो था वो उठा के ले गया कि पिंजरे समेत उठा के तो उसको ले जाके समंदर में फेंक दिया। फिर वहाँ से ये एक शिप ने इसको बचाया और फिर ये किसी न किसी तरह से मैनेज करता हुआ वापस आ गया। सो Gulliver का जो सेकंड वॉयज है इस तरह से ख़त्म होता है और ये वापस अपने घर आ जाता है। सेकंड वॉयज में सिक्सटी फीट लोगों के साथ उसके जो काफ़ी मिस हैपनिंग्स जैसे मैंने बताई, और मोस्ट इम्पॉर्टेंटली इसने उनके बारे में जाना, उन्होंने इसके बारे में जाना। और uh, अगर हम फॉलो करें जोनाथन स्विफ्ट की फ़िलासफ़ी, तो स्विफ्ट ने उन कैरेक्टर्स के मुंह से उनकी, उनको, उनकी तरफ से या इनफैक्ट अपना माउथ पीस बना के इंसानियत पे, इंग्लिश सोसाइटी पे, British society, king, queen, institutions सब पे <coughs> काफ़ी ज़्यादा उन सबको सेटराइज़ किया। डिटेल हम इंशाल्लाह सेटायर की इसकी बाद में देखेंगे, लेकिन बहरहाल यहाँ एंड होता है हमारे सेकंड वॉयज का। वो third voyage I will come back soon. Thanks for watching.